सो, दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो कि मोनेटाइजेशन वाले सेक्शन में जाकर टू स्टेप में एरर आ जाता है जो कि गूगल adsense रिलेटेड होता है। तो आज की इस वीडियो में यही बताने वाले हैं उसे किस तरीके से फिक्स करें और प्रॉब्लम किस किस प्रकार से आती है, सारा कुछ ए टू जेड बताने वाले हैं। अगर आपको आपसे ये प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होता है तो आपका प्रॉब्लम मैं सॉल्व करूंगा, वीडियोस को लास्ट तक बने रहे, ठीक है। तो किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा, क्यों ये प्रॉब्लम आती है, सारा कुछ ए टू जेड बताने वाले हैं। सबसे पहले चलिए सब कुछ आपको समझाते हैं किस तरीके से प्रॉब्लम आता है, किस किस प्रकार से ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पर मैं आपको मोबाइल फोन का स्क्रीन शेयर करता हूं। सबसे पहले आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर स्टेप, स्टेप टू अप्लाई, यानी कि स्टेप टू अप्लाई आपका हो जाता है। रिव्यू बेसिक टर्म भी कंप्लीट यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है, यानी कि आपका जो भी चैनल होता है youtube के रिव्यू में जाकर आगे बढ़ जाता है। यहाँ पर आपके you have accepted the, the youtube partner program terms, यानी आपका एक्सेप्ट भी हो जाता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या आती है, यहाँ पर ये रेड हो जाता है सेटअप फॉर adsense, यहाँ पर लिखकर आ जाता है, यानी कि सेटअप फॉर adsense. इसके बाद नीचे लिखकर आता है your associate adsense account was duplicate this many be, कुछ इस तरीके से existing account, your recent email from adsense Google dot com है बिन मोर डिटेल, यानी कि आप यहाँ पर लर्न मोर पे क्लिक करके इसके बारे में डिटेल ले सकते हैं। लेकिन किसी भी, किसी भी भाइयों का प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होता। तो ये प्रॉब्लम क्यों आता है इसके बारे में भी बात करेंगे, इसे किस तरीके से सॉल्व करते हैं। इससे आगे बढ़ते हैं कि इस प्रकार के कई ऐसे और प्रॉब्लम देखने के लिए मिलते हैं, जैसे आपके स्टेप टू में ही यहाँ पर देखिए सेटअप टू अप्लाई हो चुका है, रिव्यू भी आ चुका है, ये सेटअप टू वाला है, सेटअप फॉर गूगल adsense. इसमें क्या लिखा हुआ है, identity verification is required in order monetization your YouTube channel and receive future payments to your AdSense account, यानी कि आपको अगर फ्यूचर में पेमेंट रिसीव करना है तो आपको adsense में आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना होगा। ये क्यों प्रॉब्लम आती है इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। इसके बाद फिर से नेक्स्ट ये प्रॉब्लम आ जाती है, your adsense, यहाँ पर your associate adsense account closed so be unable to monetization your channel, यहाँ पर कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है, ठीक है। तो इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे, यहाँ पर आपको नीचे लिख जाता ऑप्शन मिल जाता है क्रिएट और लिंक adsense अकाउंट, यानी कि इस पर क्लिक करके एक न्यू adsense अकाउंट क्लिक करें। तो इस तरीके का प्रॉब्लम क्यों आता है, सबसे पहले मैं शुरू से शुरू करता हूं, जो कि your associate adsense account ये ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आता है, तो इसे किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको your associate adsense account rotate आ चुका है तो इसे किस तरीके से हटा सकते हैं। ये प्रॉब्लम तब आता है जब एक ही नाम से आप दो अकाउंट बना लेते हैं, यानी कि एक ही नाम रहता है, एक ही एड्रेस रहता है, आप उसे बना लेते हैं, तो ये ऑप्शन आप सभी को देखने के लिए मिलता है। तो आगे इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे उससे पहले बात करते हैं। तो सबसे पहले सॉल्व करने का एक ही तरीका है, अगर एक ही नाम से आपने दो बना लिया है तो आप में इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है तो आप यहाँ पर फिक्स पे क्लिक करके इसे क्लोज कर दीजिए, ठीक है। क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पर चेंज अकाउंट, अपने नाम से नहीं, अपने भाई के नाम से, अपने जो भी फादर के नाम से, जो भी फैमिली मेंबर्स हैं उनके नाम से बना सकते हैं, लेकिन आगे फिर से प्रॉब्लम आ जाएगी अगर अपने नाम से क्रिएट करेंगे, ठीक है। अगर ये प्रॉब्लम आ रही तो इसके बारे में अगर आप सॉल्व नहीं कर रहे हैं, मुझसे INSTAGRAM पे डायरेक्टली कमेंट करिए, मैं आपसे वीडियो कॉल पे संपर्क करूंगा, आपका चैनल का जो है और जीमेल आईडी लूंगा, आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। अगर आपसे नहीं हो रहा ठीक है, तो मैंने आपको सारी चीजें बता दे रहा हूं। इस तरीके से अगर प्रॉब्लम आ रही है। सेकंड प्रॉब्लम ये आती है setup for google adsense account. तो ये इसलिए आता है कि आपके अपने गूगल adsense अकाउंट पे आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना होता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है आइडेंटिटी वेरिफिकेशन का मतलब ये होता है कि आपको अपना PAN card, voter ID, passport, इसके बाद और अगर कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको एलिजिबल है वहाँ पर दिख रहा है तो वो, वो लगाकर आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना होता है। अगर ये भी आपको नहीं करना आ रहा है तो इसके बारे में भी मैं फुल डिटेल वीडियो भी बना हूँ। अगर उससे भी आप समझ नहीं पा रहे हैं तो मुझसे डायरेक्टली INSTAGRAM पे कम, जो है कमेंट करेंगे, मैं अपना नंबर दूंगा, वहाँ आप मुझसे वीडियो कॉल बात करिए, इसके बाद प्रॉब्लम सॉल्व कराइए जो इस तरीके का अगर प्रॉब्लम आ रहा है आइडेंटिटी वेरिफिकेशन रिलेटेड, ठीक है। इसके बाद सेकेंड अगर प्रॉब्लम इस तरीके से भी आ रहा है, सेटअप फॉर, यहाँ पर setup up Google AdSense, your associate AdSense account was close, unable to monetization. Close कब होता है, यानी कि कई बार क्या होता है आप adsense अकाउंट तो बना लेते हैं लेकिन आप अपने adsense में कई चीज़ों को नहीं करके रखते, जैसे आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, इसके बाद पेमेंट डिटेल डाल कर नहीं रखते, तो ऑटोमेटिक कुछ समय बाद adsense क्लोज हो जाता है, ठीक है। तो क्लोज होने के बाद आपको adsense एक लिंक देता है यहाँ पर क्रिएट करने का, क्रिएट और लिंक adsense अकाउंट, यानी ये क्रिएट कर लीजिए, लिंक कर लीजिए। तो इस पर क्लिक करके adsense अकाउंट बना सकते हैं। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है, आप नहीं सॉल्व कर सकते, तो भी मैं आप सभी के लिए हूँ, INSTAGRAM पे डायरेक्टली संपर्क करिए, ठीक है। तो कुछ इसी तरीके से मल्टीपल प्रॉब्लम आप सभी को देखने के लिए मिल जाता है आपके गूगल adsense अकाउंट में। अगर इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है, आप पैसे नहीं कमा पा रहे हैं youtube से, तो मुझसे डायरेक्टली संपर्क कर सकते हैं और आसान तरीके से जो है ये प्रॉब्लम सॉल्व करा सकते हैं। जैसा कि दोस्तों अगर आप न्यू एक adsense अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए भी वीडियो मैं बनाया, उस पर करीब 2 लाख व्यूज आए, उसको जाकर देख सकते हैं। न्यू adsense अकाउंट बना रहे हैं तो आपको ये ध्यान में देना है कि आप एक ही बार adsense अकाउंट बना सकते हैं, इसलिए अपना जीमेल आईडी जिससे बनाए उसे लिख कर रख लें और अपना पासवर्ड लिख कर रख लें अपने मेन डायरी में, ठीक है। इससे होगा क्या, आगे चल के आप भूलेंगे नहीं और न तो आपको adsense अकाउंट डुप्लीकेट का प्रॉब्लम आएगा, न तो आपको अदर प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। अगर आप youtube से पैसे कमाना चाहते हैं तो आपको सतर्क रहेगा और रहना होगा adsense को लेकर। तो आई दोस्तों ये वीडियो इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल लगी होगी, और कोई भी क्वेरी हो और कोई भी मुझसे हेल्प लेना चाहते हैं तो INSTAGRAM पे कमेंट कर दीजिएगा। वीडियोज को अभी तक लाइक नहीं किए प्लीज वीडियो को लाइक करिए। चैनल पे अगर आप सभी नए हैं प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।